आज का टॉपिक है Algal biofuels. इसमें हम कंटेंट देखते हैं introduction, history, fuel, species, nutrient and growth input, culture, production of fuel, nutrient, environmental impact, uses of byproduct and advantage and disadvantage. इसमें पहला हम देखेंगे introduction. Algal biofuel जो लिक्विड फॉसिल फ्यूल्स का एक विकल्प है, इसे नेचुरल सोर्स के रूप में इसका यूज किया जाता है। इसे जब समुद्री Algae से बनाया जाता है तो इसे सी Algal biofuels कहते हैं। कुछ कंपनियां एवं गवर्नमेंट एजेंसी Algal biofuels के प्रोडक्शन को व्यावसायिक रूप से व्यवहार्य बनाने का प्रयास कर रही है। Algae जिसे आसानी से उगाया जा सकता है एवं इसके लिए कम भूमि की आवश्यकता होती है। इसमें Algae को उगाने के लिए खारे एवं अपशिष्ट जल का यूज़ किया जाता है। इसके बाद हम देखते हैं Algal biofuels में जो कार्बन डाइऑक्साइड एवं Nutrients एवं सनलाइट की उपस्थिति में Algae ग्रो करता है तथा उसके पश्चात Algae को हार्वेस्टिंग किया जाता है। इसमें Algae जो ओसयुक्त होते हैं इनसे ऑयल को एक्सट्रैक्ट किया जाता है तथा इसमें Algae से ऑयल को एक्सट्रैक्ट करने के बाद इसे बायोडीजल में कन्वर्ट किया जाता है तथा Algae के फर्मेंटेशन की क्रिया के द्वारा इसे बायो एथेनॉल में कन्वर्ट किया जाता है जो कि Algal biofuel है। इसके बाद हम देखेंगे History. सर्वप्रथम 1942 में हार्डर एवं वॉन विच नामक साइंटिस्ट ने पहली बार प्रस्ताव दिया था कि माइक्रो Algae को फूड एवं ईंधन के लिए ये उगाया लिपिड के सोर्स के रूप में उगाया जाए तथा सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय इसमें वैकल्पिक परिवहन की ईंधन की आवश्यकता कम हो गई थी तथा इसमें फूड सोर्स के रूप में Algae Culture पर कंसंट्रेट किया गया। Algae से बायोफ्यूल का उत्पादन करने के लिए अनुसंधान को सूचित करने में मदद मिली है। इसके बाद हम देखेंगे Fuel. Algae को हम निम्न प्रकार Algal biofuels. Algae को डिफरेंट टाइप के फ्यूल्स में कन्वर्ट किया जा सकता है, जैसे Algal biodiesel. Biodiesel एक डीजल Fuel है जो कि विभिन्न लिक्विड से प्राप्त होता है। Algae की कुछ Species सूखे वजन का साठ प्रतिशत या उससे अधिक उत्पादन कर सकती है। फोटो बायोरिएक्टर्स में लार्ज अमाउंट में बायोमास और उपयोग योग्य तेल उत्पादन करने में सक्षम है। इसके बाद हम देखेंगे बायोब्यूटेनॉल। Algae से बायोब्यूटेनॉल Fuel प्राप्त किया जाता है। यह Algae तेल निष्कर्षण से बचे हरे कचरे का उपयोग ब्यूटेनॉल के उत्पादन के लिए किया जाता है। इसके बाद हम देखेंगे मीथेन। मीथेन यह प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक है जो कि अलग अलग मेथड से Algae से उत्पादित किया जाता है। इसे उच्च टेम्परेचर एवं दबाव में निकाला जाता है। इथे फिर हम चौथा हम देखेंगे इथेनॉल। इथेनॉल का प्रोडक्शन करने के लिए समुद्री जल और औद्योगिक निकास यूज करता है। फिर पांचवा है Green diseasel. Algae का यूज Green diseasel के निर्माण के लिए किया जा सकता है। इसमें पेट्रोलियम आधारित डीजल के समान ही केमिकल प्रॉपर्टीज़ हैं। Jet fuel, Algae से हम Jet fuel का भी प्रोडक्शन किया जाता है। इसके बाद हम देखते हैं Species. माइक्रो Algae के उनकी प्राथमिक कम जटिल संरचना के कारण तथा तेज़ी से विकास के कारण काफ़ी हद तक इसमें ध्यान दिया गया है। यह तेल उत्पादक के रूप में विभिन्न Species के ऊपर जांच शुरू कर दी गई है। इसमें पहला है बोट्रीकोकस ब्राउनी जो आपको दिखाया गया है। इसके बाद हम दूसरे Species देखते हैं क्लोरेला। इसके इसमें भी ऑयल प्रोडक्शन के लिए इस Species का यूज किया जाता है। फिर हम देखेंगे ग्रेसिलेरिया और एक Species है सरगा। Nutrient and growth input. Algae के ग्रोथ के लिए लाइट आवश्यक है। Temperature of water effect metabolism and reproduction rate of algae. Water का टेम्परेचर Algae के मेटाबॉलिज्म एवं रिप्रोडक्शन रेट को इफ़ेक्ट करता है। इसमें Algae के ग्रो के लिए इम्पोर्टेंट मिनरल्स जैसे phosphorus, nitrogen, molybdenum, magnesium, iron, cobalt, manganese, calcium, magnesium, silicon and carbon इत्यादि प्रमुख हैं। Culture मीडिया, Algae के ग्रो कराने के लिए Culture मीडिया जो लार्ज स्केल पर Algae की अधिकांश Species को ग्रो कराने के लिए उपयोग किए जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं Culture, Algae का culture. Rapid culture, rapid growth to the compare of food crops. यह फूड क्रॉप्स की तुलना में अधिक तेज़ी से ग्रो करता है तथा इसमें लार्ज अमाउंट में ऑयल का प्रोडक्शन किया जाता है। इसे अनयूज्ड लैंड या भूमि में उगाया जाता है तथा यह ड्राई एवं हाई सैलिन सॉइल अर्थात अत्यधिक लवणीय मिट्टी में भी इसे उगाया जा सकता है। इसमें हम देखेंगे Algae के Culture के लिए विभिन्न सिस्टम्स का यूज़ किया जाता है। इसमें है closed loop system. Closed loop system में अन्य जीवों द्वारा संदूषित नहीं होता है तथा यह जैव ईंधन के लिए Algae की अच्छी तरह से इनमें प्रोडक्शन किया जाता है। इसमें और एक टेक्निक है photo bio reactor. Photo bioreactors जो Biofuels के रूप में Algae के लिए ग्लास ट्यूब जिसे बायोरिएक्टर कहा जाता है के माध्यम से पोषक तत्वयुक्त पानी को पंप करती है, जो लाइट एवं टेम्परेचर के प्रभाव में होती है एवं Algae का प्रोडक्शन किया जाता है। ओपन पॉन्ड सिस्टम, यह पॉन्ड सरल होते हैं। यह क्लोज्ड लूप सिस्टम एवं फोटो बायोरिएक्टर की तुलना में इन प्रणालियों में कम बिजली की आवश्यकता होती है तथा इनमें Algae उत्पादक ओपन पॉन्ड सिस्टम के लिए अधिक से अधिक इसका यूज किया जाता है। Algae bio algae biofuel production process, इसमें सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में तथा अन्य कारखानों या अन्य विभिन्न स्रोतों से से निकलने वाले सी ओ टू के द्वारा इसे ओपन पॉन्ड द्वारा कल्टीवेट कराया जाता है तथा Algae की कटाई के बाद बायोमास को आमतौर पर कई चरणों में एक श्रृंखला में संसाधित किया जाता है, जो विभिन्न Species के आधार पर भिन्न हो सकते हैं तथा इसे रिफाइन करके विभिन्न प्रकार के डीजल में परिवर्तित किया जाता है, जिनका यूज़ हम कर सकते हैं। इसके बाद इसके बाद Dehydration की प्रोसेस होती है। Dehydration की प्रोसेस में शैवाल निर्जलित होता है और फिर सूखे पदार्थ से हेक्सेन सॉल्वेंट का यूज़ करके हम ट्राइग्लिसराइड जैसी ऊर्जा युक्त यौगिकों को निकाला जा सकता है। इसके पश्चात हम विभिन्न स्टैंडर्ड इंडस्ट्रियल प्रोसेस के द्वारा इन कंपाउंड्स को Fuel में कन्वर्ट किया जाता है। इसके बाद आती है hydrothermal liquefaction. The process of hydrothermal liquefaction. Algae को हम हाई टेम्परेचर एवं प्रेशर में इनका हार्वेस्टिंग करते हैं तथा इसमें उत्पादों में कच्चे तेल भी शामिल हैं, क्रूड ऑयल शामिल हैं, जिसे कई या अन्य उन, उन, उन्नयन प्रक्रियाओं का उपयोग करके Jet fuel, गैसोलीन एवं डीजल Fuel में प्रयोग।
Nutrient जो वो Algae के ग्रोथ के लिए आवश्यक हैं, जैसे सम न्यूट्रिएंट जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम ईटीसी। इसके अतिरिक्त कार्बन डाइऑक्साइड जो उत्पादकता और उपज को बढ़ा सकते हैं। नाइट्रोजन एक मूल्यवान सबस्ट्रेट है जो एल्गल के डेवलपमेंट में इसका यूज किया जाता है। यह Algae के प्रमुख न्यूट्रिएंट के रूप में इसका यूज किया जाता है। Environmental impact या Environmental impact पर्यावरणीय प्रभाव। Algal biofuel renewable source of energy अर्थात अक्षय ऊर्जा का स्रोत है। इससे प्राप्त Biofuels से कम पॉल्यूशन होता है तथा यह फॉसिल फ्यूल्स की तुलना में सस्ता होता है। इससे Algal biofuels को उगाने में ज़्यादा लागत की आवश्यकता नहीं होती है। इसके अतिरिक्त माइक्रो Algae से न केवल Biofuel का प्रोडक्शन किया जाता है बल्कि यह सस्टेनेबिलिटी को भी बढ़ा सकती है एवं Algal biofuels के उद्योग से पर्यावरणीय प्रभाव को भी कम कर सकती है। Waste minimisation micro algae production में खारा अपशिष्ट या अपशिष्ट सीओ का उपयोग करने की क्षमता भी शामिल होती है, जिससे वेस्ट का मिनिमाइजेशन होता है एवं सी ओ टू का वातावरण में कमी होती है एवं पॉल्यूशन को भी कम किया जा सकता है। फूड इम्पैक्ट, भोजन पर प्रभाव। Algae का उपयोग मनुष्यों के लिए प्राथमिक खाद्य स्रोत के रूप में नहीं किया जा सकता, अतः इसका अर्थ है कि इसका यूज पूरी तरह से हम Fuel के रूप में भी कर सकते हैं एवं इसका खाद्य उद्योग में बहुत कम प्रभाव पड़ेगा। इजी ग्रोथ रेट, Algae को आसानी से उगाया जा सकता है एवं इसकी ग्रोथ रेट भी अधिक होती है। इसके बाद हम देखेंगे uses of by products. Micro algae में उत्पादित कई उपप्रकारों का उपयोग हम विभिन्न अनुप्रयोगों में करते हैं, जैसे जो Biofuels के उत्पादन में उपयोग नहीं किए जा सकते। इसमें निम्न है जैसे नेचुरल डाई एवं dye, other bio active compounds एवं भी शामिल हैं। कलर एवं ऑयल्स जो कि कॉस्मेटिक्स में इनका यूज किया जाता है। इनकी कुछ Species से poly unsaturated lipids, amino acids एवं विटामिन्स प्राप्त होते हैं। Advantages, Algal biofuels के निम्न एडवांटेज हैं। पहला, इजी टू ग्रोथ, इसे आसानी से ग्रो कराया जा सकता है।
Impact on impact on food. Algae का उपयोग हम फूड मनुष्यों के लिए प्राथमिक स्रोत के, खाद्य स्रोत के रूप में नहीं किया जा सकता, अतः हम इसका यूज हम Fuel के रूप में किया जाते हैं तथा इनसे एल्गल बायोफ्यूल के प्रोडक्शन में प्राप्त कई अपशिष्ट उत्पादों के का उपयोग हम पशु आहार के रूप में भी कर, करते हैं। वेस्ट मिनिमाइजेशन, यह विभिन्न कचरों को कम करने का प्रभावी तरीका है तथा इनमें अपशिष्ट जल का यूज कर हम Algae को ग्रो करा सकते हैं। इसके कुछ disadvantages हैं। इसमें पहला देखेंगे हम हाई वाटर रिक्वायरमेंट। इसमें Algae के ग्रो कराने के लिए उच्च जल की आवश्यकता होती है तथा इनके लाइफ साइकिल के स्टडी में पाया गया है कि एक एक लीटर माइक्रो Algae की की आधारित biodiesel प्रोडक्शन में सात छः सौ सात से उन्नीस सौ चौवालीस लीटर जल की आवश्यकता होती है, जो इसकी एक डिसएडवांटेज है। इसमें हम देखेंगे कमर्शियल विएबिलिटी। इसका अथा इसका मतलब यह है कि हम Algae biofuels को अभी के प्रोडक्शन के लिए अधिक लागत एवं पूंजी की आवश्यकता होती है, अतः इसे व्यावसायिक रूप से व्यवहार्य बनाने का प्रयास किया जा रहा है।